हेलो बच्चों, कैसे हो सब? बढ़िया एकदम मजे में? चलिए तो आज का Lecture स्टार्ट करते हैं। मैं Chintan Desai आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे ये PHYSICS Lecture में। आज देखने वाले Velocity Selector, या फिर इसको बोला जाता है Velocity Filter। अब इसका मतलब क्या है Velocity Selector, या फिर मैं बोलूं Velocity Filter, इसका मतलब क्या है? क्या वेलोसिटी को फिल्टर करना? नहीं, ऐसा नहीं है, लेकिन पर्टिकुलर वेलोसिटी वाले पार्टिकल को ही आगे बढ़ने देना, ये मतलब इसका निकाल सकते हो। मतलब कि हमारे पास मान लो कि बहुत सारे ऐसे चार्ज्ड पार्टिकल है जिसके पास अलग-अलग प्रकार की वेलोसिटी है, हमने इसका बीम बनाया और इसको सीधा फ्लो करवाया, तो एक अरेंजमेंट होगी जो अरेंजमेंट ना फिल्टर का काम करेगी। फिल्टर का काम क्या है? फिल्टर का पर्टिकुलर रोल क्या होता है कि किसी चीज को वो फिल्टर उसके अंदर जो सेटिंग है उस सेटिंग के अकॉर्डिंग अगर कोई आता है तो उसको वो अलाउ करता है, लेकिन अगर उसके साथ मैचिंग नहीं होता है तो उसको वो क्या कर देता है, ड्रॉप कर देता है, मतलब कि वो उसको आगे नहीं जाने देता है। यही तो फिल्टर का काम होता है, यस और नो, यही तो फिल्टर का काम होता है। तो कहीं ना कहीं यहां पे भी एक ऐसे अरेंजमेंट आएगी कि जो अरेंजमेंट में से आप चार्ज्ड पार्टिकल्स को आप अगर पास करवाओगे तो उसमें से एक पर्टिकुलर वेलोसिटी वाले पार्टिकल ही ये वाली अरेंजमेंट में से पास हो जाएंगे, बाकी के सारे जो पार्टिकल्स होंगे वो कहीं ना कहीं वहीं पे रुके जाएंगे, रुक, आ, ड्रॉप हो जाएंगे, या फिर कहीं ना कहीं ऊपर वाली या नीचे वाली प्लेट के ऊपर अट्रैक्ट हो जाएंगे। अगर मैं ये अरेंजमेंट की बात करूं तो यहां पे अट्रैक्ट हो जाएंगे, मतलब कि वो अरेंजमेंट वही पार्टिकल को आगे बढ़ने देगी जिनकी वेलोसिटी यहां पे मैच करेगी। किसके साथ? लेट्स से एक वेलोसिटी वीओ, ठीक है, हम यहां पे इसको नाम देंगे वीओ, ठीक है, वीओ वेलोसिटी को मैच करेगी। अगर वो वेलोसिटी इतनी है तो वो पार्टिकल वो अरेंजमेंट से सी-, अरेंजमेंट में से सीधा निकल जाएगा, लेकिन अगर वो उसके साथ मैच नहीं करती है तो कहीं ना कहीं या तो ऊपर वाली प्लेट या तो नीचे वाली प्लेट के ऊपर यस अट्रैक्ट हो जाएगा, वहीं पे रुक जाएगा, वो आगे नहीं बढ़ पाएगा। तो हमें रिजल्ट क्या मिलेगा? यहां से बहुत सारी चीजें हमने भेजी, बहुत सारे चार्ज पार्टिकल भेजे, एक अरेंजमेंट में से पास ऑन करवाया, तो यहां पे आउटकम में हमें उतने ही चार्ज पार्टिकल मिलेंगे जिनके पास वो वीओ वाली, जिसको हमने बोला है वीओ, कौन सी वेलोसिटी मैच करेगी? ये हर एक फा-, हर एक फिल्टर का एक रोल होता है, उसकी एक मैचिंग होती है, ठीक है। हर एक फिल्टर जो भी है, जैसे कि अगर मैं बोलूं कि लो पास फिल्टर, तो कहीं ना कहीं वो पर्टिकुलर लोअर रेंज की फ्रीक्वेंसी को अलाउ करता है, पास करता है, बाकी की फ्रीक्वेंसी को वहीं पे ड्रॉप कर देता है, ठीक है। तो उसका भी एक मैचिंग होता है। तो यहां पे ये भी एक फिल्टर का काम करेगा जिसका मैचिंग क्या है, वीओ। अगर कोई चार्ज पार्टिकल के पास वीओ वाली वेलोसिटी है तो वो यहां से निकल जाएंगे, लेकिन अगर नहीं है तो वो सारे वहीं पे ड्रॉप हो जाएंगे, यस और नो, वो आगे नहीं बढ़ पाएंगे, वो अरेंजमेंट उनको अलाउ नहीं करेगी आगे बढ़ने में। इसको बोला जाता है Velocity Filter, ठीक है, क्योंकि वो एक पर्टिकुलर वेलोसिटी वाले पार्टिकल को ही अलाउ करेगी। और वो कौन सी वेलोसिटी होगी, वीओ बताया हमने, ठीक है।
वीओ का वैल्यू कितना आएगा वो हम देखते हैं, कैलकुलेशन वगैरह करेंगे, ठीक है। लेकिन अभी के लिए इतना समझ लेते हैं कि ये जो Velocity Selector, ये जो भी अरेंजमेंट हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं, जो पढ़ने वाले हैं, वो अरेंजमेंट ऐसी अरेंजमेंट होगी जहां से सिर्फ वही पार्टिकल बाहर निकल पाएंगे जो पार्टिकल की वेलोसिटी वीओ के बराबर होगी, ठीक है। वो वीओ कितनी होगी, वो वैल्यू क्या होनी चाहिए, वो सारी चीजें हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो इतना समझ में आया कि Velocity Selector होता क्या है या फिर Velocity Filter बोले तो इसका रोल क्या है, ठीक है। I hope so कि ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। तो अभी आगे बढ़ते हैं, ये तो ये अरेंजमेंट है क्या, ये अरेंजमेंट है क्या कि जो Velocity Filter की तरह काम करती है। तो बच्चों बहुत ही सिंपल अरेंजमेंट है। यहां पे ऊपर एक प्लेट होती है, नीचे भी एक प्लेट होती है, और कहीं ना कहीं ये ऊपर वाली प्लेट और नीचे वाली प्लेट के बीच में एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट किया जाता है। मतलब कि यहां पे ये ऊपर वाली प्लेट है उसको पॉजिटिवली चार्ज किया जाता है और यहां पे नीचे वाली जो प्लेट है उसको नेगेटिवली चार्ज किया जाता है। और ये बहुत ही आसान है, आप, आपको कुछ करना कुछ भी नहीं है। यहां से एक बैटरी लगा तो यहाँ पे प्लस टर्मिनल, यहाँ पे नेगेटिव टर्मिनल, ऐसे कनेक्ट कर दिए तो ये हो जाएगी अरेंजमेंट। तो जिसकी वजह से इन दोनों के बीच में क्या हो जाएगा, एक फील्ड जनरेट हो जाएगा, ठीक है। पॉजिटिव से नेगेटिव के बीच में हमें एक फील्ड मिल जाएगा, ठीक है। ये आपको पता है, ये सारी चीजें आपको पता है, मुझे समझाने की जरूरत नहीं है, कैपेसिटर वगैरह में हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो ये अरेंजमेंट बहुत ही सिंपल है। अभी फिलहाल मैं कैसे किया उसको नहीं देखता हूं, मैंने बस ये अरेंजमेंट बनाई, ये हम समझते हैं, ठीक है। तो मैंने एक ऐसी दो प्लेट ली, एक प्लेट ऊपर रखी, नीचे दूसरी प्लेट रखी, दोनों को, दोनों प्लेट को मैंने किसी एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया, जिसकी वजह से ये वाली प्लेट पॉजिटिवली चार्ज हो गई, ये वाली प्लेट नेगेटिवली चार्ज हो गई। अभी आपको पता है कि दो डायरेक्ट कांटेक्ट में है नहीं, लेकिन क्योंकि इसके पास पॉजिटिव चार्ज है, इसके पास नेगेटिव चार्ज है, तो it will generate one uniform electric field, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच में ना एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगा, ठीक है। मान लो कि वो जो फील्ड है उसको मैं फील्ड लाइन से ऐसे शो करता हूं, ये एक यूनिफॉर्म फील्ड होगा, ठीक है। सो मैं उसको ऐसे शो करता हूं। सो ये कौन सा फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड है। कौन सा फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है। So this is the electric field, E vector. Clear है, इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गया। अभी बच्चों सोचो कि मैंने एक मैग्नेट लिया, ये अरेंजमेंट बनाई, उसके बाद मैंने क्या किया, दो मैग्नेट लिए, एक मैग्नेट का यहां पे बाहर, बाहर की ओर, ठीक है, यहां पे ये बोर्ड जो भी है ना उसके बाहर जेड प्लेन की बात कर रहा हूं, तो जेड प्लेन में बाहर की ओर एक मैंने ऐसे मैग्नेट रखा जिसका नॉर्थ पोल ये, ये साइड पे पॉइंट आउट कर रहा था। और दूसरा एक मैग्नेट मैंने ये वाली अरेंजमेंट में, ये वाली मान लो अरेंजमेंट है, दो प्लेट है, तो यहाँ पे एक मैग्नेट लगाया, ये दो प्लेट है, ये पॉजिटिवली चार्ज, ये नेगेटिवली चार्ज, जिसकी वजह से इन दोनों के बीच में क्या आ गई, एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गई, ठीक है। अभी मैंने क्या किया, यहाँ पे एक नॉर्थ पोल ये डायरेक्शन में पॉइंट आउट करता हुआ एक मैग्नेट लगाया और यहाँ पे दूसरा एक मैग्नेट लगाया जिसका साउथ पोल ये साइड पे पॉइंट आउट, तो नॉर्थ से साउथ क्या होगी, मैग्नेटिक फील्ड लाइन जनरेट होगी। तो अभी क्या है, ये दो प्लेट के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड है और यहाँ पे दो मैग्नेट लगाए मैंने, इन दोनों के बीच में क्या लगाया, एक परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर दी, ठीक है। तो अरेंजमेंट में मैंने क्या किया, यहाँ पे नॉर्थ पोल और पीछे की ओर मैंने एक साउथ पोल को यहाँ पे पॉइंट आउट करा, तो उन दोनों के बीच में अभी एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो गया, मतलब कि दोनों फील्ड को मैंने यहाँ पे जनरेट करवाया, ठीक है। और कैसे जनरेट करवाया, दोनों फील्ड एक दूसरे के साथ परपेंडिकुलर होने चाहिए, इस तरह से मैंने इसको जनरेट करवाया, ठीक है। तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड भी है और वो क्योंकि नॉर्थ, नॉर्थ पोल यहां से, नॉर्थ से साउथ, तो मतलब कि ये इनसाइड वाला फील्ड मैं शो कर सकता हूं मैग्नेटिक फील्ड। तो मान लो कि एक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड भी मैंने यहां पे जनरेट करवाया जो यूनिफॉर्म है, जो इनसाइड डायरेक्शन में, ठीक है, ये यूनिफॉर्म है। तो एक ऐसी अरेंजमेंट, ध्यान से देखना, एक ऐसी अरेंजमेंट जिसमें इलेक्ट्रिक फील्ड, ये मैग्नेटिक फील्ड, इसको हम बी वेक्टर से शो कर देते हैं। तो एक ऐसी अरेंजमेंट कि जिसमें uniform electric field uniform magnetic field के परपेंडिकुलर हो, एक ऐसी अरेंजमेंट जिसमें यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर हो और आप किसी चार्ज्ड पार्टिकल को इन दोनों के परपेंडिकुलर दौड़ा रहे हो, तो ये अरेंजमेंट काम करेगी Velocity Selector की तरह। अरेंजमेंट बहुत ही सिंपल है, एक बार वापस यहां पे देख लो, एक बार वापस देख लो, अरेंजमेंट बहुत ही सिंपल है, उसमें कुछ ऐसा है ही नहीं, ठीक है, बहुत ही सिंपल अरेंजमेंट है। और ठीक है, और यहां पे एक और ऐसी अरेंजमेंट देखो, ये हमारा एक मैग्नेट है, ठीक है, बहुत ही सिंपल है, ये हमारा एक मैग्नेट है जिसका ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे ये वाली डायरेक्शन में क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, ठीक है, ये वाली डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड, ये दो, ये मैग्नेट है। अभी देखो मैग्नेट पूरे ही होते हैं, आधे मैग्नेट नहीं, मतलब कि इसका नॉर्थ पोल आधा, यहाँ पे आधा, ऐसा नहीं कर सकते, यहाँ पे पूरा मैग्नेट, लेकिन हम सिर्फ यहाँ पे समझने के, ये पूरा मैग्नेट होता है, लेकिन समझने के लिए हम यहाँ पे इसको ऐसे कट कर देते हैं, अज्यूम करते हैं कि यहाँ पे नॉर्थ पोल, यहाँ पे साउथ पोल। तो इससे होगा क्या, इससे ये होगा कि बच्चों यहाँ पे इन दोनों के बीच में एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो गई, ठीक है, एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो गई। अभी हमने क्या किया, नीचे एक प्लेट और ऊपर एक प्लेट, यहाँ पे इसको पॉजिटिव चार्ज कर दिया और इसको नेगेटिवली चार्ज कर दिया। तो इन दोनों की वजह से यहाँ पे क्या जनरेट हो गई, इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट। थोड़ा रद्दी सा है, तो ऊपर और नीचे वाली प्लेट से के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड है और ये दो मैग्नेट के बीच में मैग्नेटिक फील्ड जनरेट। तो ऐसे दोनों फील्ड जो भी जनरेट होंगे वो परपेंडिकुलर हो गए। और ये रीजन में मुझे क्या करना है, इन दोनों के बीच की जो जगह है ना, जहां पे ऊपर ये एक प्लेट है जो पॉजिटिवली चार्ज, नीचे नेगेटिवली चार्ज है, यहाँ पे नॉर्थ यहाँ पे साउथ, तो इनकी वजह से ये डायरेक्शन में या फिर बोलो एक्स डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है और वाई डायरेक्शन में आपके पास मान लो कि वो इलेक्ट्रिक फील्ड है, दोनों यूनिफॉर्म फील्ड है, दोनों एक दूसरे को परपेंडिकुलर है। तो ये जो रीजन बना ना जहां पे दोनों फील्ड प्रेजेंट है, वहां से हमें चार्ज का एक बीम, चार्ज का चार्ज पार्टिकल को यहां से पास करवाना है, ये दोनों फील्ड के बीच में से पास करवाना है, लेकिन वो कैसा होना चाहिए, परपेंडिकुलर टू बोथ। मतलब कि अगर ये एक्स फील्ड में, एक्स डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है, वाई डायरेक्शन में अगर इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो ये चार्ज को हमें जेड डायरेक्शन में पास करवाना है। मतलब कि वेलोसिटी की डायरेक्शन इन दोनों के परपेंडिकुलर होनी चाहिए। और जब आप ऐसे पास करवाओगे ना, तो यहां से सिर्फ वही चार्ज पार्टिकल ये एरिया को क्रॉस कर पाएंगे और सामने अंदर की ओर जा पाएंगे, ये एरिया को क्रॉस करके आगे बढ़ पाएंगे, जिनके पास हमने बताया ना कि वो वीओ वाली वेलोसिटी होगी। बाकी सारे चार्ज पार्टिकल ना कहीं ना कहीं कोई ऊपर अट्रैक्ट हो जाएगा, कोई नीचे वाली प्लेट के ऊपर अट्रैक्ट हो जाएगा, ठीक है। बाकी जो चार्ज पार्टिकल होंगे जिनके पास वीओ वाली वेलोसिटी है, वो ये रीजन को क्रॉस करके सीधे निकल जाएंगे, ठीक है। तो इसको बोला जाता है, ये अरेंजमेंट को बोला जाता है Velocity Selector. तो कहीं ना कहीं मैं ये बोल सकता हूं कि ये अरेंजमेंट ऐसी होगी कि जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड भी है एंड मैग्नेटिक फील्ड भी है। मतलब कि अगर किसी चार्ज पार्टिकल को आप दौड़ाते हो दोनों फील्ड में, दोनों फील्ड में, तो कहीं ना कहीं उसके ऊपर लॉरेंट्स फोर्स लगेगा, कहीं ना कहीं उसके ऊपर लॉरेंट्स फोर्स लगेगा, ठीक है। क्या चार्ज पार्टिकल को अगर आप दोनों फील्ड में से पास करवाते हो तो उसकी मोशन कैसी होगी, तो वो जानने के लिए आपको एक छोटा सा, देखो इसको डिटेल में नहीं देखेंगे कि भाई what is the motion of that charge particle in the electric field as well as magnetic field, ठीक है। उसको फटाक से देख लेते कि होगा क्या, क्या चीजें होगी यहाँ पे, क्योंकि हमारा ये टॉपिक है Velocity Selector. यहाँ पे हमें ये स्टडी नहीं करना है कि भाई electric field and magnetic field दोनों अगर प्रेजेंट है तो चार्ज पार्टिकल की मोशन कैसे होगी, कैसा पाथ बनेगा, वो सारी चीजें यहाँ पे हमें देखनी नहीं है, ठीक है। हमें सिर्फ एक ही केस देखना है। यहाँ पे देखने जाओ तो बहुत सारे केस बन सकते हैं, लेकिन फटाफट उसका सिर्फ ओवरव्यू दे देता हूं कि होता क्या है, ठीक है। कौन सा पाथ बनता है, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करता है चार्ज पार्टिकल के साथ, मैग्नेटिक फील्ड क्या करता है, वो सारी चीजें समझ लेते हैं, ठीक है, फटाक से। और फिर ये वाले पॉइंट पे आते हैं। तो हमें ये वाले पॉइंट में हमें करना क्या है? करना यह है कि अभी मुझे क्या करना है कि यहाँ से किसी चार्ज पार्टिकल को, मान लो कि एक ही अभी तो चार्ज ले रहा हूँ प्लस क्यू, उसको मुझे कुछ वेलोसिटी वीओ प्रोवाइड करनी है, ठीक है, वीओ वाली वेलोसिटी प्रोवाइड करनी है। और जब मैं ये वीओ वाली वेलोसिटी प्रोवाइड करूँगा तो ये चार्ज पार्टिकल ना सीधा चला जाएगा कहाँ, सामने वाला, मतलब सीधा ये रीजन को क्रॉस करके सीधा निकल जाएगा। तो मुझे ये निकालना है कि ये वीओ कितनी होगी, और जिनके पास इतनी वीओ वाली वेलोसिटी होगी ना वही चार्ज पार्टिकल ये रीजन में से क्रॉस करके जा पाएँगे। जिनके पास वीओ से ज्यादा वेलोसिटी होगी ना वो सारे चार्ज पार्टिकल ऊपर वाली प्लेट पे अट्रैक्ट हो जाएँगे, मतलब कि वो आगे नहीं बढ़ पाएँगे, यहाँ से गए सीधे यहाँ से डूम। जिनके पास वीओ से कम वेलोसिटी होगी वो सारे चार्ज पार्टिकल क्या हो गए, नीचे वाली प्लेट पे अट्रैक्ट हो जाएँगे। तो यहाँ से बढ़े तो खरी आगे, लेकिन क्या होगा, यहाँ से यहाँ से डूम, मतलब कि ये अट्रैक्ट हो गए नीचे वाले प्लेट के ऊपर। लेकिन जिनके पास एग्जैक्टली वीओ वाली वेलोसिटी, वही चार्ज पार्टिकल सीधा ये रीजन को क्रॉस कर जाएँगे, ठीक है। तो हमें बस वो वीओ निकालनी है कि हमें कितनी वेलोसिटी यहाँ पे चार्ज पार्टिकल के पास देनी है इन टर्म्स ऑफ वीओ, ठीक है। वो वीओ हमें यहाँ पे निकालनी है, तो ये हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। लेकिन उससे पहले ये समझ लेते हैं कि electric field and magnetic field जब दोनों प्रेजेंट होते हैं तो वहाँ पे एक्चुअल में चार्ज पार्टिकल के साथ क्या होता है, मतलब कि चार्ज पार्टिकल की मोशन कैसी होती है, ठीक है, कैसी वाली मोशन वो फॉलो करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करता है, मैग्नेटिक फील्ड क्या करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड की चाहत क्या है, मैग्नेटिक फील्ड की चाहत क्या है, वो छोटा सा पॉइंट हम देख लेते हैं। उसको डिटेल में नहीं देखेंगे क्योंकि हमारा टॉपिक है Velocity Selector, लेकिन इसमें से देखने जाओ तो बहुत सारे ऐसे केसेस बन सकते हैं, कॉम्पिटिटिव में जाओगे तो वहां पे ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स निकलेंगे। यहाँ से आपको पूछा जाएगा कि अगर ये दोनों, अ, पैरेलल है, magnetic field electric field parallel है और हम परपेंडिकुलर किसी चार्ज को दौड़ाते हैं तो उसका पाथ कैसा बनेगा, उसका रेडियस कितना निकलेगा, वेलोसिटी में क्या फर्क आएगा, उसकी पिच क्या होगी, वो सारी चीज़ें आपको निकालने को बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम छोटा सा पॉइंट देख लेते हैं फटाफट, इतना डिटेल में नहीं जाएँगे, NCERT में हमारे लिए इंपॉर्टेंट है Velocity Filter, ठीक है, जो हमारे टॉपिक में है। चलिए, तो मान लो बच्चों एक केस ऐसा लेते हैं कि जहाँ पे magnetic field and electric field दोनों प्रेजेंट है, दोनों पैरेलल है, दोनों पैरेलल है, ठीक है। ये वाला केस है जिसमें electric field and magnetic field both perpendicular, ठीक है, ये परपेंडिकुलर वाला केस है। हम पहले देखते हैं कि अगर magnetic field and electric field दोनों अगर पैरेलल हो और यहाँ से मैं किसी चार्ज पार्टिकल को ऐसे फील्ड जो दोनों प्रेजेंट है ऐसे रीजन में, मैं इन दोनों के पैरेलल में अगर इनको इसको पास ऑन करवाऊं तो क्या होगा इसके साथ, ठीक है, इसके साथ क्या होगा। तो क्योंकि यहाँ पे magnetic field and electric field both है तो कहीं ना कहीं इसके ऊपर लॉरेंस फोर्स लगेगा, और लॉरेंस फोर्स कितना लगता है आपको पता है, एफ नेट कितना होता है, क्यू इंटू ई, या फिर मैं इसको क्यू बाहर निकाल दूँ तो E vector plus V cross B vector, ठीक है। यही तो लॉरेंस फोर्स का फॉर्मूला था ना, यही तो लॉरेंस फोर्स का फॉर्मूला था, दिख रहा है ना ऊपर, अच्छा ओके।
तो यही कुछ फॉर्मूला था, तो उसके ऊपर लॉरेंस फोर्स लगेगा, लेकिन मैं उसको अभी अलग-अलग देखता हूं, इन दोनों को साथ में नहीं देखता हूं। तो यहां पे मैंने जब देखा तो मुझे ये समझ में आया कि ये जो पार्टिकल है ना, चार्ज पार्टिकल, मान लो कि इसका चार्ज है प्लस क्यू, मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल है, मैं दोनों फील्ड की वजह से लगने वाले फोर्स को अलग देखूं तो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से लगने वाला जो भी फोर्स होगा वो तो जीरो हो जाएगा। क्यों जीरो हुआ? क्योंकि कहीं ना कहीं मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल में हम ये चार्ज पार्टिकल को दौड़ा रहे हैं, ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये तो जीरो हो जाएगा। ये जीरो हो गया मतलब कि इसके ऊपर कोई मैग्नेटिक फोर्स एक्ट नहीं करेगा, तो due to this magnetic field इसके ऊपर कोई फोर्स नहीं, तो ये हमेशा अपने रास्ते को फॉलो करता जाएगा। क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड ने तो इसको परमिशन दे दी, इसकी चाहत क्या थी मैग्नेटिक फील्ड की, भाई कि मैं इसको खींच लूं, लेकिन भाई ऐसे एंगल पे हमने इसको दौड़ाया, यहाँ पे कहीं ना कहीं ये इसके पैरेलल हो गया, थीटा जीरो हो गया। केस नंबर वन याद करो, पाथ के अंदर देखे थे कि MOVING CHARGE का पाथ क्या होता है, केस नंबर वन स्ट्रेट लाइन को फॉलो करता है। मैग्नेटिक फील्ड ने तो इसको क्लीन चिट दे दी, भाई बेटा तू स्ट्रेट लाइन को फॉलो कर, मैं तेरे को कुछ भी फोर्स नहीं लगाने वाला हूं, ठीक है। लेकिन बात आती है इलेक्ट्रिक फील्ड की, क्योंकि अकेला मैग्नेटिक फील्ड तो है नहीं, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड भी है। इलेक्ट्रिक फील्ड ने क्या किया, तो जब भी मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड को देखा तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से, बच्चों आपको पता होगा चैप्टर नंबर वन में आप पढ़े होंगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से ये चार्ज के ऊपर इलेक्ट्रिक फोर्स लगता है, कौन सा, कितने मैग्नीट्यूड का, ये मैं कितना लिख सकता हूं, Q इंटू ई वेक्टर के बराबर, या फिर अभी सिर्फ मैग्नीट्यूड लिखे तो क्यू ई के बराबर फोर्स लगता है, ठीक है, क्यू ई के बराबर फोर्स लगता है। और अगर मैं इसको बोलूं, मान लो कि इसका मास m के बराबर है, तो मैं इसको बोल सकता हूं M A E that is equals to Q E, क्योंकि वो मोशन में है ना, तो एम ए के बराबर होगा फोर्स, ठीक है। तो यहाँ पे A E is equals to मैं क्या लिख सकता हूं, क्यू ई अपॉन एम लिख सकता हूं। तो कहीं ना कहीं ये चार्ज पार्टिकल के ऊपर ये वाली डायरेक्शन में ए ई एसिलरेशन लगेगा। तो कहीं ना कहीं मैं ये बोल सकता हूं कि due to this electric field intensity ये वाला जो चार्ज है ना, उसकी डायरेक्शन में तो कोई चेंज नहीं आएगा। डायरेक्शन कौन प्रोवाइड करता है, मैग्नेटिक फील्ड। उसने बोला कि तू स्ट्रेट लाइन को फॉलो कर, इसने बोला ठीक है मैं स्ट्रेट लाइन को फॉलो करता हूं। लेकिन फिर मैग्नेटिक फील्ड को छोड़ के मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड को देखा तो मैंने ये देखा कि मैग्नेटिक फील्ड इसकी स्पीड नहीं बढ़ा रहा था, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड ने क्या किया, इसको एक्सीलरेशन दे दिया। मतलब कि इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से यहां पे उसकी वेलोसिटी वीओ है, लेकिन जैसे यहां पे पहुंचेगा ना तब कुछ उसके पास वेलोसिटी आ जाएगी, let's say it is VF, final velocity बोलते हैं ये वाले पॉइंट पे। फाइनल कहीं पे भी आ सकती है, आगे भी आ सकती है, लेकिन ये वाले पॉइंट को हम वीएफ बोलते हैं। तो कहीं ना कहीं उसके पास वीएफ आ जाएगी, और वीएफ कितनी होगी, VO plus QE by M into T के बराबर हो जाएगी।
ठीक है, तो इतनी वेलोसिटी उसके पास आ जाएगी, मतलब कि कहीं ना कहीं ये इलेक्ट्रिक फील्ड इसको एक्सेलरेशन वाली मोशन करवाएगा। यस और नो? तो कहीं ना कहीं मुझे इतना समझ में आता है कि यहां पे ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ना, मैग्नेटिक फील्ड ने इसको बोला तो स्ट्रेट लाइन को फॉलो कर। मैग्नेटिक फील्ड सिर्फ उसको डायरेक्शन को बदल सकता है, लेकिन इसकी वेलोसिटी को कौन चेंज कर रहा है? इलेक्ट्रिक फील्ड। तो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रिक फील्ड ही वो फील्ड है कि जो यहां पे ये चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी को चेंज कर सकता है। वेलोसिटी बोलो या फिर उसको एक्सीलरेशन प्रोवाइड कर सकता है, ऐसा बोलो ये सही रहेगा। ठीक है, ये एक्सीलरेशन को प्रोवाइड मतलब कि एक्सीलरेट कर सकता है ये चार्ज पार्टिकल को, मैग्नेटिक फील्ड एक्सीलरेट नहीं कर सकता है। ठीक है, ये एक केस देखा जिसमें दोनों पैरेलल थे, दोनों पैरेलल थे। मैंने देखा कि भाई ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये तो सिर्फ उसको, उसको डायरेक्शन चेंज कर सकता है। अभी तो फिलहाल तो कोई फोर्स नहीं लगा तो इसकी डायरेक्शन तो चेंज नहीं होगी मैग्नेटिक फील्ड की वजह से, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से मैंने ये देखा कि ये चार्ज की एक्सीलरेशन की वजह से वेलोसिटी एवरी टाइम चेंज हो सकती है। ठीक है, कहीं ना कहीं ये charge due to the electric field acceleration वाली मोशन करेगा। यस और नो? तो कहीं ना कहीं ये चार्ज को एक्सेलरेशन कौन प्रोवाइड कर सकता है? इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड नहीं। यस और नो? तो मैंने उसको समझने के लिए मैंने और एक एग्जांपल लिया। मान लो ये पैरेलल में मैंने इसको पैरेलल ही दौड़ाया था, अभी मैं क्या करता हूं, ये दोनों फील्ड के परपेंडिकुलर दौड़ाता हूं। फील्ड दोनों पैरेलल है लेकिन चार्ज को मैं परपेंडिकुलर दौड़ाता हूं। ठीक है, तो ये परपेंडिकुलर डायरेक्शन में मैं इनिशियल वीओ वेलोसिटी देके उसको दौड़ा रहा हूं। अभी देखो क्या होगा, क्या मैग्नेटिक फील्ड भी, मैग्नेटिक फोर्स भी जीरो होगा ये वाले केस में? नहीं होगा, नहीं होगा। देखो ध्यान से देखो, यहाँ पे चीजों को ध्यान से समझो। मैग्नेटिक फील्ड ये डायरेक्शन में, वेलोसिटी ये डायरेक्शन में, सोचो ना इसके ऊपर तो मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है, यस और नो? तो यहाँ पे जो मैग्नेटिक फोर्स लगेगा, क्योंकि परपेंडिकुलर है ना, velocity is perpendicular to the magnetic field, तो इसकी वजह से जो भी मैग्नेटिक फोर्स लगेगा वो मैग्नेटिक फोर्स कितना हो सकता है? क्यू वी ओ बी के बराबर। यस और नो? तो मैग्नेटिक फोर्स तो लगा, मैग्नेटिक फोर्स तो लगा, यस और नो? लेकिन उसके साथ साथ क्या आपने ये भी देखा कि इसके ऊपर इलेक्ट्रिक फोर्स भी लगा, कितना? क्यू इंटू ई के बराबर है कि नहीं? ये प्लस क्यू चार्ज है, अभी तो प्लस क्यू चार्ज की बात कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं देखो, ध्यान से देखो, ये इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से, फील्ड की वजह से जो भी फोर्स लगेगा वो तो अलोंग द फील्ड ही लगेगा ना, मैग्नेटिक फोर्स इनसाइड लगेगा, मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन इनसाइड होगी, लेकिन इलेक्ट्रिक फोर्स तो भाई फील्ड की डायरेक्शन में ही लगेगा। तो कहीं ना कहीं ये इलेक्ट्रिक फील्ड इसके ऊपर ये डायरेक्शन में फोर्स लगाएगी, कितने मैग्नीट्यूड का? क्यू ई मैग्नीट्यूड का, है कि नहीं? यस और नो? तो कहीं ना कहीं due to this electric field इसके पास ये डायरेक्शन में एक एक्सीलरेशन आएगी, कितनी? क्यू ई बाय एम के बराबर। अज्यूम कर लो कि ये वाला चार्ज जो भी है इसका मास है एम के बराबर, ठीक है, तो क्यू ई बाई एम एक एक्सेलरेशन आएगी।
तो अभी सोचो कि इसकी मोशन कैसी होगी। पिछले वाला केस जो भी था उसमें तो स्ट्रेट लाइन को ही फॉलो करेगा, सिर्फ हमें स्ट्रेट लाइन में उसकी वेलोसिटी बढ़ती दिखेगी, ठीक है, वेलोसिटी सीधी बढ़ती दिखेगी। ऐसे ऐसा नहीं, मैंने हेलिकल बताया, हेलिकल नहीं आएगा वहां पे। इसके आगे वाले केस में जब इसको पैरेलल एंटर करवाते हैं, दोनों फील्ड भी पैरेलल और चार्ज भी पैरेलल एंटर करवाते हैं, तो कहीं ना कहीं उस टाइम ये, ये जो मैग्नेटिक फील्ड था वो उसको स्ट्रेट लाइन ही फॉलो करवाने को बोलेगा, मैग्नेटिक फोर्स लग ही नहीं रहा था, लेकिन इलेक्ट्रिक फोर्स की वजह से ये चार्ज एसिलरेशन वाली मोशन कर रहा था, कहीं ना कहीं हमें वो स्ट्रेट लाइन वाली मोशन दिखती थी और कहीं ना कहीं एवरी टाइम उसकी वेलोसिटी वापस ऐसे ऐसे कर दिया, उसकी वेलोसिटी इंक्रीज होती दिखती थी। यस ना, मतलब कि कांस्टेंट एसिलरेशन वाली मोशन दिख रही थी। ये वाले केस में क्या होगा, ये वाले केस में क्या होगा, तो क्योंकि अभी देखो मैग्नेटिक फोर्स तो जीरो नहीं है, हमेशा मैंने बोला है, आगे भी बोला था लेक्चर में, मैं हमेशा बोलता हूं कि परपेंडिकुलर वेलोसिटी हमेशा चार्ज को कौन सा पाथ प्रोवाइड करती है, सर्कुलर। ये, ये वेलोसिटी कौन सी है, perpendicular to the magnetic field है ना, perpendicular to the magnetic field ये डायरेक्शन में वेलोसिटी ये perpendicular to the magnetic field, तो ये वेलोसिटी जो भी है वो परपेंडिकुलर होने के कारण परपेंडिकुलर वेलोसिटी हमेशा चार्ज की मोशन कैसे करवाती है, चार्ज की मोशन हमेशा सर्कुलर करवाती है, यस और नो। तो चार्ज का जो पाथ होगा वो सर्कुलर होगा, क्योंकि यहां पे एक्स डायरेक्शन में भी उसके पास वेलोसिटी है, लेकिन सर हमने तो सिर्फ वाई डायरेक्शन की ही वेलोसिटी प्रोवाइड की थी, यहां पे जो वेलोसिटी प्रोवाइड की वो तो वाई डायरेक्शन में प्रोवाइड की थी, जो perpendicular to the magnetic field as well as perpendicular to the electric field है, यस और नो। बात तो सही है, लेकिन भले अभी इनिशियली इसके पास, इनिशियली इसके पास ये वाली डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन में कोई वेलोसिटी नहीं है, लेकिन, लेकिन क्योंकि ये डायरेक्शन में एक एसेलरेशन है तो अभी वेलोसिटी जीरो है, थोड़े टाइम के बाद वेलोसिटी आ जाएगी, थोड़े टाइम के बाद इंक्रीज होती है, थोड़े टाइम और इंक्रीज और इंक्रीज, मतलब कि क्योंकि ये एसेलरेशन वाली मोशन है, फ्री फॉल में क्या होता है, स्टार्ट करता है तब वेलोसिटी जीरो होती है, लेकिन क्योंकि ग्रेविटी की वजह से एसेलरेशन है ना, तो धीरे धीरे उसकी वेलोसिटी बढ़ती जाती है। तो यहाँ पे देखो ना, ये डायरेक्शन में भले इनिशियली कोई वेलोसिटी नहीं है, इनिशियली वेलोसिटी जीरो है, लेकिन जैसे टाइम बदलता जाएगा वैसे वैसे क्योंकि एसेलरेशन है ना, तो एसेलरेशन क्या करेगा, जीरो से स्टार्ट करके इंक्रीज करता जाएगा, करता जाएगा, करता जाएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये डायरेक्शन में भी वेलोसिटी उसके पास अपने आप बढ़ती जाएगी ड्यू टू दिस एसेलरेशन। और वो एसेलरेशन किसने प्रोवाइड किया, इलेक्ट्रिक फील्ड ने, इलेक्ट्रिक फील्ड ने। तो सोचो इसका पाथ कैसा बनेगा, इसका पाथ कैसा बनेगा। ये केस देख चुके हैं, ये केस हम देख चुके हैं। कहां पे सर? अरे सोचो ना वो वाला केस, एंगल पे अगर केस नंबर 3 हमारा कि मूविंग चार्ज का पाथ क्या हो सकता है, केस नंबर 3 देखे थे कि अगर एंगल पे प्रोवाइड कर दूं तो दो वेलोसिटी आ जाती है, एक वाई डायरेक्शन परपेंडिकुलर, एक पैरेलल। वहां पे पैरेलल वेलोसिटी कांस्टेंट थी, कांस्टेंट थी। यहाँ पे पैरेलल वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है, अभी जीरो है फिलहाल, इनिशियली जहां से स्टार्ट कर रहे हैं ना वहां पे जीरो है, लेकिन क्योंकि ये डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है तो थोड़े टाइम के बाद उसकी वेलोसिटी बढ़ती जाए, थोड़े टाइम मतलब जहां से स्टार्ट किया ना कंटिन्यूस जैसे टाइम चेंज वेलोसिटी बढ़ती जाएगी, क्योंकि ये तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन वाली मोशन है। तो कहीं ना कहीं मैं ये वाले पॉइंट पे अगर आगे बढ़े, मैं बोलूं कि भाई कोई एक पॉइंट पे, कोई एक पर्टिकुलर टाइम पे उसकी वेलोसिटी वी वाई है या फिर वी फाइनल है, तो वी फाइनल कितनी होगी, v is equal to V zero plus A T formula लगता है ना कांस्टेंट एक्सेलरेशन वाली मोशन का, तो वी जीरो जीरो है तो मैं इसको नहीं लिखूं, ये जीरो लिख दूं प्लस ए टी, ये कितना हो जाएगा V zero plus Q E by M into T. तो कहीं ना कहीं इसकी फाइनल वेलोसिटी कितनी हो सकती है, Q E by M into T के बराबर। तो आप कोई भी टाइम की वैल्यू प्लेस करते जाओ आपको मिलती जाएगी उसकी वेलोसिटी कितनी इंक्रीज होगी, यस और नो। तो कहीं ना कहीं ये वाली डायरेक्शन में भी उसकी वेलोसिटी इंक्रीज होती जाएगी, अभी जीरो है लेकिन वो इंक्रीज होती जाएगी ड्यू टू दी एक्सेलरेशन। मैंने यही बताया था ना कि ये मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड का काम सिर्फ डायरेक्शन प्रोवाइड करना है, वो चार्ज की वेलोसिटी के साथ कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करेगा, वो चार्ज की वेलोसिटी जो भी है उतनी ही रखेगा, उससे उसको लेना देना नहीं है। लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड का काम है एक्सेलरेशन प्रोवाइड करना। तो यहां पे एक्सेलरेट कौन कर सकता है, इलेक्ट्रिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड तो सिर्फ उसका पाथ चेंज कर सकता है, उसकी डायरेक्शन चेंज कर सकता है, उसकी वेलोसिटी नहीं चेंज कर सकता। मैग्नेटिक फील्ड की वजह से क्या कोई एक्सेलरेशन आता है क्या कि जो उसकी वेलोसिटी को भी कंटिन्यूअसली चेंज करे? नहीं, नहीं आता है। लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से आता है, Q E by M, Q E by M. तो एसिलरेट कौन कर सकता है? Electric field. Magnetic field accelerate नहीं कर सकता है, समझ गए? मैग्नेटिक फील्ड कभी भी एसिलरेट नहीं कर सकता है, यस और नो। वो सिर्फ पाथ को चेंज कर सकता है। अभी यहां पे अगर सोचोगे ना तो पाथ कैसा बनेगा, अगर ये वाली वेलोसिटी कांस्टेंट होती और ये वाली वेलोसिटी जो है परपेंडिकुलर वेलोसिटी वो सर्कल में घुमाती है, और ये डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन में अगर मान लो कि कोई कांस्टेंट वेलोसिटी होती है तो हमने देखा था केस नंबर थ्री कि हेलिकल पाथ बनता है, हेलिकल पाथ बनता है, हेलिकल पाथ बनता है, यस और नो। यहां पे भी क्योंकि ये वाली डायरेक्शन की वेलोसिटी है परपेंडिकुलर, वो तो सर्कल में घुमाएगा, लेकिन ये एक्स डायरेक्शन में एक्सेलरेशन वाली मोशन है, मतलब कि कंटिन्यूअसली वेलोसिटी चेंज हो रहा है, तो यहां पे भी हेलिकल पाथ तो बनेगा, लेकिन कैसा हेलिकल बनेगा पता है आपको? कैसा हेलिकल बनेगा? आई बात समझ में? तो यहां पे ना पीच जो भी होगी ना, मान लो ये पहली पीच है तो ये दूसरी पीच होगी, तो ये तीसरी पीच होगी। क्यों ऐसा हो रहा है? यहां पे एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है, तो यहां पे वहां पे क्या था, पिच कांस्टेंट रहती थी, एक टर्न कंप्लीट करने में जितना डिस्टेंस ट्रैवल करते थे ना वो पार्टिकल, उतना ही डिस्टेंस हर एक टर्न को कंप्लीट करने में करता था उतना डिस्टेंस ट्रैवल करता था। यहाँ पे ऐसा नहीं होगा क्योंकि उसकी वेलोसिटी तो इंक्रीज हो रही है, वहां पे वेलोसिटी कांस्टेंट थी एक्स डायरेक्शन की, यहाँ पे ऐसा नहीं होगा। तो पाथ तो हेलिकल बनेगा, लेकिन कैसा हेलिकल, ऐसा, पिच अलग-अलग मिलती जाएगी, क्योंकि जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे, टाइम जैसे जैसे आगे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे उसकी वेलोसिटी भी एक्स डायरेक्शन की इंक्रीज होती जाएगी, तो उतना ज्यादा डिफ्लेक्ट होगा एक्स डायरेक्शन में। तो अभी यहां से आया यहां तक, फिर दूसरे केस में तो यहां से ज्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करके, तीसरा यहां से और डिस्टेंस ट्रैवल करके, तो यहां से छोटे छोटे डिस्टेंस को देखो, यहां से स्टार्ट किया यहां तक, अभी जैसे यहां से आगे बढ़ा तो यहां पे आया, मतलब कि पहले जितना गैप आया था उससे ज्यादा गैप यहां पे मिला, यस नो, मतलब कि पिच ना कंटिन्यूअसली वेरी करती जाएगी, ऐसा पाथ इसका बनेगा। है तो हेलिकल पाथ, लेकिन इसकी पिच कंटिन्यूअसली वेरिएबल दिखेगी due to this variable velocity in the X direction. ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से यहां पे होता क्या है, क्या हुआ इसके साथ, क्या हुआ, तो एसेलरेशन वाली मोशन हुई, दैट्स इट। ये सारी चीजों का पॉइंट क्या निकलता है, ये सारी चीजों का पॉइंट एक ही निकलता है, जो मैं बार-बार सेंटेंस रिपीट कर रहा हूं, वो यही निकलता है कि मैग्नेटिक फील्ड ना हमें सिर्फ डायरेक्शन चेंज करने में यूज होता है। मतलब कि मैग्नेटिक फील्ड किसी चार्ज पार्टिकल की डायरेक्शन चेंज कर सकता है और कुछ भी नहीं। बाकी ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, वही चार्ज को एसेलरेट कर सकता है। मैग्नेटिक फील्ड बेचारा कभी उसको एसेलरेट नहीं करेगा। मैग्नेटिक फील्ड चाहे तो भी उसकी वेलोसिटी को, मतलब कि अभी एंटर करवाया तो वी वेलोसिटी थी, बाहर निकला तो वी, वी, आ, वी डैश हो गई, ऐसा नहीं होगा। यस नो, ऐसा नहीं कर पाएगा। वो इलेक्ट्रिक फील्ड कर सकता है क्योंकि वो एसेलरेशन प्रोवाइड कर सकता है। तो डायरेक्शन कौन चेंज करता है? मैग्नेटिक फील्ड। एसेलरेट कौन करता है? इलेक्ट्रिक फील्ड। ठीक है, तो इतना पॉइंट समझ में आना चाहिए। तो ऐसी ही एक घटना यहां पे प्रोवाइड की गई है। ये अरेंजमेंट कैसी थी जिसमें magnetic field and electric field both are parallel. ठीक है, ये बोथ आर पैरेलल, लेकिन ये घटना कैसी है जहां पे बोथ आर परपेंडिकुलर। तो अभी क्या है कि electric field and magnetic field both are perpendicular. ठीक है, तो सिचुएशन वही है, हमें चार्ज को दौड़ाना है कुछ वेलोसिटी देके, कुछ वेलोसिटी देके चार्ज को दौड़ाना है, लेकिन यहां पे, यहां पे चीज ये हुई, यहां पे आ, क्या निकला कि यहां पे electric field and magnetic field both are perpendicular. ये जो केस थे, ये जो दोनों केस हमने देखे कि चार्ज को ऐसे दौड़ा है फिर परपेंडिकुलर दौड़ा है। ठीक है, यहाँ पे देखोगे तो मैंने चार्ज को अभी जो दौड़ा है वो ये वाला केस बन सकता है कि मैग्नेटिक फील्ड के वेलोसिटी, हमें यही करना है ना कि electric field and magnetic field both are perpendicular. और मैंने क्या बोला, Velocity Selector में होता क्या है कि दोनों फील्ड एक दूसरे को परपेंडिकुलर और चार्ज को भी हमें दौड़ाना है दोनों के परपेंडिकुलर। मतलब कि हमारी जो चार्ज की वेलोसिटी होगी ना v, it should be perpendicular to magnetic field as well as it should be perpendicular to electric field. ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये ऐसा केस था कि जिसमें मैंने चार्ज को दोनों फील्ड के परपेंडिकुलर दौड़ाया था। यहां पे भी दोनों फील्ड के परपेंडिकुलर ही दौड़ाना है। फर्क इतना है कि यहां पे दोनों फील्ड जो भी थे ना, दोनों फील्ड पैरेलल थे, यहां पे दोनों फील्ड परपेंडिकुलर है। ठीक है, सेम इतना ही, सिर्फ इतना ही यहां पे चेंज है, बाकी, बाकी सेम जैसे सिचुएशन आप बोल सकते हो।
लेकिन ये सिचुएशन में स्पेशल क्या होने वाला है वो अभी समझते हैं, ठीक है। क्या इतना समझ में आया? ये सारी टॉकेटिव बातें हैं, ठीक है, आप समझ सकते हो, आप देख सकते हो। बस इतना पॉइंट यहाँ पे याद रखो, जब भी कोई भी केस आता है आपके पास, आपके सामने। अभी हमारे NCERT में तो ये वाले अलग-अलग केसेस नहीं आएंगे, ये कॉम्पिटिटिव में आप लगा सकते हो, लेकिन, लेकिन हमारे लिए ये Velocity Selector ये आता है, ठीक है, एक शॉर्ट नोट के तौर पे भी आता है या फिर आपको एक्सप्लेन करने को भी बोला जाता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये हमारे लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है NCERT के लिए। हाँ, यहाँ पे आप समझ सकते हो कि आपको क्या याद रखना है हर एक जगह, या है, या तो ये केस ले लो या तो ये केस ले लो, ठीक है। दोनों केस में आपको ये समझना है कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो सिर्फ डायरेक्शन चेंज कर सकता है, लेकिन ये जो फील्ड होता है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, वो हमेशा उसको एसिलरेट करता है। यस और नो? तो एसिलरेशन कौन प्रोवाइड करता है? Electric field. मैग्नेटिक फील्ड का काम क्या है? मैग्नेटिक फील्ड सिर्फ उसकी डायरेक्शन चेंज कर सकता है, और वो कब चेंज करता है? जब भी velocity perpendicular to magnetic field हो। यस और नो? ये होना जरूरी है, ठीक है, तभी वो चेंज कर पाएगा ना, तभी, तभी वो, नहीं तो क्या करेगा? मैग्नेटिक फोर्स कब लगता है? जब आप, आप परपेंडिकुलर टू मैग्नेटिक फील्ड या फिर किसी एंगल पे मैग्नेटिक फील्ड से जीरो या नब्बे को छोड़ के किसी एंगल पे आप अगर इसको एंटर करवा दो, तब वो सर्कुलर पाथ में घुमा सकता है। यस नो? बाकी तो क्या होगा, वो स्ट्रेट लाइन को ही फॉलो करवाएगा, बाकी तो स्ट्रेट लाइन को ही फॉलो करवाएगा। यस और नो? सीधी सी बात है ना। अगर पैरेलल या एंटी पैरेलल होता मैग्नेटिक फील्ड के तो कोई मैग्नेटिक फोर्स लगना ही नहीं है, तो वो तो स्ट्रेट लाइन को ही फॉलो करेगा ना। यस और नो? लेकिन, लेकिन अगर हम मान लो किसी परपेंडिकुलर दौड़ाते हैं तो क्या होगा? तो वो सर्कुलर पाथ बनाएगा। यस और नो? परपेंडिकुलर वेलोसिटी हमेशा सर्कुलर पाथ बनाती है इन दी मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, यस और नो? तो ये हेलिकल पाथ बन सकता है। अभी चेंजेस क्या आ सकते हैं? इतने चेंजेस आ सकते हैं, हेलिकल पाथ बनेगा, लेकिन क्योंकि वहां पे जो केस था वहां पे क्या था कि ये एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी फिक्स रहती थी, यहाँ पे ऐसा है नहीं, यहाँ पे ऐसा है नहीं, क्योंकि ये इलेक्ट्रिक फील्ड ने क्या कर दिया, इसको एसिलरेशन प्रोवाइड कर दिया। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे हेलिकल पाथ तो बनेगा, लेकिन वो फिक्स वेलोसिटी ना होने के कारण पिच आपको वेरिएबल दिखती जाएगी। ये सुनो, इतना फर्क आएगा, दैट्स इट, इतना ही फर्क आएगा, ठीक है। चलिए आते हैं यहाँ पे, अभी हमारी ये स्टोरी पे आते हैं, ठीक है। ये Velocity Selector, तभी यहाँ पे क्या होगा, फर्क समझा, समझ में आ गया कि यहाँ पे दोनों में फर्क क्या है। यहाँ पे दोनों फील्ड पैरेलल है, यहाँ पे दोनों फील्ड परपेंडिकुलर है। बाकी तो वेलोसिटी जो देने वाले हैं हम लोग, वो वेलोसिटी यहाँ पे दोनों केस में, यहाँ पे भी perpendicular to both the field थी, यहाँ पे भी perpendicular to both the field है। सीधी सी बात है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड के भी परपेंडिकुलर मान सकते हो ना, और मैग्नेटिक फील्ड के भी perpendicular. Magnetic field Z direction में, वाई डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है, और एक्स डायरेक्शन में हम ए चार्ज को दौड़ा रहे हैं। यस ना? तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जो वेलोसिटी है ना, वो भी perpendicular to both the field है। यस ना? यहाँ पे भी परपेंडिकुलर टू बोथ फील्ड, यहाँ भी परपेंडिकुलर टू बोथ फील्ड। यहाँ पे हम हेलिकल पाथ दिखा, लेकिन वो पाथ ऐसा था कि जहां पे पिच वेरी करती थी। यहाँ पे क्या दिखेगा, ध्यान से देखो, यहाँ पे ना ये एक केस ऐसा बनेगा कि जहां पे करो या मरो, या तो सीधा निकल जाएगा या तो कहीं ना कहीं यहां पे अटक जाएगा, ठीक है। कब अटकेगा, कब सीधा निकल जाएगा, वो सारी चीजें समझते हैं, और क्यों सीधा निकला वो भी समझते हैं, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहां पे चीज ऐसी बनती है बच्चों, ध्यान से देखना, यहां पे ना ये वाला केस ऐसा बनता है कि कहीं ना कहीं सिचुएशन ऐसी खड़ी हो गई हमारे सामने। ये बार बार ना वायर बीच में आ रहा है। हाँ, यहां पे सिचुएशन हमारे साथ ऐसी हो गई कि भाई ये मान लो एक्स डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में हम इसको दौड़ाना चाहते हैं, ये वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ध्यान से देखना, जो मैं पूछता हूं उसका ध्यान से जवाब देना। बच्चों सोचो ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसकी वजह से, इसकी वजह से ये चार्ज पार्टिकल के ऊपर कौन सी डायरेक्शन में फोर्स लग सकता है, सोच के बताओ। पॉजिटिव, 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 नेगेटिव। मैं सिर्फ आपको इतना बोलूं, मैं सिर्फ आपको इतना बोलूं कि दो प्लेट है, ये प्लस चार्ज वाली प्लेट है, ये माइनस चार्ज वाली प्लेट है। शायद आपने ऐसे क्वेश्चन किए भी होंगे कॉम्पिटिटिव में। मैं इस चार्ज को, एक पॉजिटिव चार्ज को यहां से we velocity देके एंटर करवाता हूं। आपको क्या लगता है क्या होगा ये चार्ज के साथ, क्या होगा? सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड है तो क्या होगा इसके साथ, इसके साथ क्या होगा? क्या इसको ये वाली, ये वाली डायरेक्शन में फोर्स लगे, पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल करेंगे, नेगेटिव पॉजिटिव को अट्रैक्ट करेंगे, तो कहीं ना कहीं इसका पाथ क्या बनना है, इसका पाथ एक पैराबोला टाइप बनना है, क्योंकि इसको ये वाली डायरेक्शन में एक एसिलरेशन लगना है। कौन सा एसिलरेशन? इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोस्टैटिक एक्सेलरेशन, जिसको हम बोलते हैं क्यू ई बाई एम। तो कहीं ना कहीं नीचे की डायरेक्शन में इसको एक एक्सेलरेशन लगना है। तो ये तो कुछ ऐसी ही बात हो गई ना कि यहां से चार्ज को हमने दौड़ाया, तो ये तो एक, एक आ, हमारा प्रोजेक्टाइल मोशन वाला एक केस ही हो गया ना कि पर्टिकुलर हाइट से आप किसी को एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी देके छोड़ दो और क्योंकि ग्रेविटी नीचे लग रहे तो उसका पाथ एक पैराबोला बनेगा। तो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं यहां पे सिर्फ एक ही फोर्स लग रहा था इसके ऊपर, एक ही फोर्स कौन सी डायरेक्शन में लग रहा था, वो एक ही फोर्स लग रहा था, वो भी कौन सी डायरेक्शन, नीचे की ओर, ये वाली डायरेक्शन में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा था। तो ये फोर्स उसको नीचे की ओर लग रहा था और उसकी वजह से इसका पाथ जो बना वो कुछ पैराबोला टाइप बना, कुछ पैराबोला टाइप बना, है कि नहीं, है कि नहीं? तो कहीं ना कहीं यहां पे सिचुएशन क्या आ गई, यहां पे भी कुछ ऐसा ही है कि अगर मैं ये पॉजिटिव चार्ज है, यहां पे प्लस प्लेट है, यहां पे नेगेटिव प्लेट है, तो कहीं ना कहीं जब भी ये एंटर करेगा ना ये रीजियन में, जैसे ही वो एंटर करेगा, इसको थोड़ा ना मैं अंदर ड्रॉ कर देता हूं, यहां पे ड्रॉ कर देता हूं ताकि आपको दिखे कि हाँ भाई अभी फोर्स लगने वाला है इसके ऊपर, ठीक है। तो ये प्लस क्यू चार्ज है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये जो प्लस क्यू चार्ज है, जैसे ही रीजन में एंटर करा तो इसके ऊपर इलेक्ट्रिक फोर्स कौन से डायरेक्शन में लगेगा, मुझे ये समझाओ, इलेक्ट्रिक फोर्स कौन से डायरेक्शन में लगेगा। तो देखो ये प्लस प्लस को रिपेल करेंगे, माइनस प्लस को अट्रैक्ट करेंगे, तो कहीं ना कहीं इसके ऊपर लगने वाला इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ना नीचे की डायरेक्शन में लगेगा। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी, नीचे की ओर।
नहीं समझे? नीचे की ओर होगी। अरे यार सोचो ना, समझो, सोचो, समझो, सोचो, समझो, सोचो, समझो। यहाँ पे अरे यार इसकी डायरेक्शन निकालने के लिए हमें कौन सा वो वाला पाम रूल लगाना है? वो तो सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड के लिए लगाना है ना, वो तो सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड के लिए लगाना है हमें, है कि नहीं? वो तो सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड के लिए लगाना है। तो यहाँ पे ये देखो इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करें ना अभी तक, अभी के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करें तो ध्यान से देखना, ये हमारा चार्ज पार्टिकल मान लो कि यहाँ पे है, यहाँ पे है, तो कहीं ना कहीं अगर मैं बोलूं कि इसके ऊपर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा है due to the electric field, कौन सी डायरेक्शन होगी? तो सोचो ना, यहाँ पे हमने देखा ये प्लस माइनस, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कौन सी डायरेक्शन में लगेगा? नीचे की ओर। ये पॉजिटिव इसको रिपेल करेंगे और नेगेटिव उसको अट्रैक्ट करेंगे, तो कहीं ना कहीं रिजल्टेंट डायरेक्शन क्या आएगी? नीचे की ओर ही आएगी ना, नीचे की ओर आएगी। तो इसका मतलब यह है कि इसके ऊपर जो भी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा वो तो ये डायरेक्शन में लगेगा। तो इसको मैं यहां पे ये दिखाता हूं कि ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा वो तो ये डायरेक्शन में लगेगा, है कि नहीं, है कि नहीं? और अगर मैं उसी के साथ, तो अगर सिर्फ ये अकेला फोर्स होता ना बच्चों, अगर ये अकेला फोर्स होता, अकेला इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता, तो इसका पाथ कैसा बनता? ऐसा पैराबोला, पैराबोला, ये सुनो, हाफ पैराबोला बोल सकते हो, ठीक है। तो ये पैराबोला बनता, लेकिन क्या ये अकेला है? नहीं है। यहां पे मैग्नेटिक फील्ड भी तो है, सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड थोड़ी ना है, मैग्नेटिक फील्ड भी है, और मैग्नेटिक फील्ड भी इसके ऊपर फोर्स लगाएगा। कौन सा? मैग्नेटिक फोर्स, ठीक है सर। लेकिन यहां पे अरे भाई देखो ना, परपेंडिकुलर एंटर करवाया ना, V is perpendicular to magnetic field, तो कहीं ना कहीं यहां पे मैग्नेटिक फोर्स मैक्सिमम लगेगा। और परपेंडिकुलर वाला जब भी फोर्स लगता है तब आपको पता है कि वो फील्ड की चाहत क्या होती है, वो चार्ज को क्या करें, वो चार्ज को सर्कल में घुमाए, वो चार्ज को सर्कल में घुमाए। या सुनो, उसकी चाहत क्या रहेगी, वो सर्कल में घुमाए। या सुनो, तो मैंने देखा कि भाई इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से यहां पे ये चार्ज पार्टिकल को मैंने एक्सिस पे ड्रॉ किया, यहां पे इसीलिए एक्सिस पे ड्रॉ किया कि मैंने देखा तो इसको फोर्स कौन सी डायरेक्शन में लग रहा था, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स नीचे की डायरेक्शन में लग रहा था due to this electric field, ठीक है। जब मैंने देखा कि मैग्नेटिक फील्ड की जब मैंने बात की तो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इसके ऊपर फोर्स कौन सी डायरेक्शन में लग रहा था, तो मैंने देखा कि हाँ मैग्नेटिक फोर्स तो लगेगा क्योंकि पैरेलल टू फील्ड ये एंटर नहीं हुआ है, मैग्नेटिक फील्ड में भी परपेंडिकुलर एंटर हुआ है, तो कहीं ना कहीं इसके ऊपर फोर्स लगने वाला है। उसकी डायरेक्शन निकालने के लिए मुझे right hand palm rule apply करना पड़ेगा, ठीक है। राइट हैंड पाम रूल हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो ये हमारे वेलोसिटी के डायरेक्शन में थंब और कहाँ पे कौन सी डायरेक्शन है, फील्ड तो अंदर है ना, तो आपकी जो फिंगर्स है वो अंदर की डायरेक्शन में होनी चाहिए। थंब, थंब यहाँ पे वेलोसिटी की डायरेक्शन में, फिंगर्स अंदर की डायरेक्शन में, तो देखो फोर्स कौन सी डायरेक्शन में लग सकता है, अपवर्ड डायरेक्शन में लग सकता है फोर्स, ठीक है। तो मैग्नेटिक फोर्स कौन सी डायरेक्शन में लगेगा, तो वही टाइम पे मैंने देखा तो मैग्नेटिक फोर्स बच्चों इसको ना अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा था।
तो कहीं ना कहीं मुझे यहां से इतना समझ में आता है कि ये बंदा जो भी है ना, जो बेचारा सीधा निकलना चाहता था, बट ऐसे रीजन में एंटर कर गया जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड भी है, मैग्नेटिक फील्ड भी है, दोनों एक दूसरे को परपेंडिकुलर है। तो जब मैंने देखा, क्योंकि जब मैंने चार्ज को एंटर करवाया तब मैंने इन दोनों के परपेंडिकुलर एंटर करवाया, तो मैंने देखा कि यार कहीं ना कहीं वो चार्ज के ऊपर, वो पार्टिकल के ऊपर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स नीचे की ओर लग रहा था, तो मैग्नेटिक फोर्स ऊपर की ओर लग रहा था, मतलब कि दोनों एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में लग रहे थे। तो अभी यहां पे तीन पॉसिबिलिटी आती है। मैग्नेटिक फोर्स क्या करवाना चाहता है, मतलब कि मैग्नेटिक फील्ड की चाहत क्या होती है कि भाई क्योंकि परपेंडिकुलर वेलोसिटी हो गई ना इसके लिए, तो परपेंडिकुलर वेलोसिटी का काम क्या है, परपेंडिकुलर वेलोसिटी हो गई तो कहीं ना कहीं वो उसको सर्कल में घुमाना चाहता है। तो ये इसको क्या करना चाहता है, ये इसको ना ऐसे सर्कल में घुमाना चाहता है, ये डायरेक्शन में उसके ऊपर मैग्नेटिक फोर्स लगा तो इसको सर्कल में घुमाना जाए, सर्कल अगर कंप्लीट हो पाया तो ठीक है, नहीं तो क्या होगा, यहां पे चिपक जाएगा। यस और नो, ऐसा ही होगा ना, ऐसा ही होगा ना कि अगर कंप्लीट हो गया पाथ तो ठीक है, कंप्लीट हो गया तो पाथ ठीक है, क्योंकि ये मैग्नेटिक फील्ड है ना, ये डायरेक्शन में, ये डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है। तो इसके ऊपर फोर्स कौन सी डायरेक्शन में लग रहा है, ऊपर, मैग्नेटिक फोर्स ये डायरेक्शन में लग रहा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं ये due to this magnetic force वो अपना पाथ से डेविएट हो जाएगा, डेविएट हो जाएगा और ये, ये डायरेक्शन में सर्कल बनाना चाहता है। लेकिन अगर यहाँ पे बीच में प्लेट आ गई तो क्या हो गया, प्लेट तो प्लेट के साथ तो चिपक जाएगा ना, प्लेट क्या करेगी, ये पॉजिटिव प्लेट है, ठीक है, पॉजिटिव प्लेट है, तो ये कहीं ना कहीं प्लेट के साथ टकरा जाएगा, कहीं ना कहीं प्लेट के साथ टकरा जाएगा। यस और नो सर, लेकिन वो तो रिपेल नहीं करेगा। हाँ रिपेल करेगा ना, रिपेल करेगा ना, ये पॉजिटिव चार्ज रिपेल करेगा, इसलिए तो मैं बोला कि तीन केस, तीन पॉसिबिलिटी यहां पे निकलेगी, तीन पॉसिबिलिटी आपके पास यहां पे निकलने वाली है। ये सर्कल में घुमाना चाहता है, ठीक है, सर्कल में घुमाना चाहता है, लेकिन कब वो ये पाथ को फॉलो करे, क्योंकि तीन पॉसिबिलिटी आती है ना यहां से, या तो ये जाए ये डायरेक्शन में, या तो ये जाए ये डायरेक्शन, या तो सीधा चला जाए। ये सुनो, तीन पॉसिबिलिटी आएगी आपके पास। अगर ये पॉसिबिलिटी आई तो वो केस में क्या होगा कि वो चार्ज यहां से गया, प्लेट के साथ टकरा गया। लेकिन सर ये तो पॉजिटिव था तो पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल नहीं करेगा। भाई रिपेल तो करेगा, लेकिन सोचो ना क्यों वो ये पाथ को फॉलो करेगा, कहीं ना कहीं ये फोर्स इससे ज्यादा होगा। यस और नो? तो यहां पे तीन पाथ हमें मिलेंगे। अगर ये ग्रेटर देन एफ ई है तो ये चार्ज ऐसे ऊपर की डायरेक्शन में चला जाएगा और ये प्लेट के साथ टकरा जाएगा, वहीं पे रुक जाएगा, ठीक है, बात खत्म, वहीं से उसकी स्टोरी खत्म, वहां से टकरा गया, बात खत्म, ठीक है, वो अभी आगे नहीं बढ़ पाएगा। अगर ये electrostatic force greater than magnetic force है तो क्या होगा? तो भाई ये वाला पाथ फॉलो करेगा जिसका ज्यादा, भाई क्या होता है नेट का मतलब क्या होता है, किसी के ऊपर लगने वाला नेट फोर्स का मतलब क्या होता है? मैंने बोला कि ये डायरेक्शन में 10 न्यूटन है, ये डायरेक्शन में कितना न्यूटन है, 5 न्यूटन है, तो इसका रिजल्टेंट क्या निकला, यहाँ पे 10, ये डायरेक्शन में 10, ये डायरेक्शन में 5, तो रिजल्टेंट निकलेगा ऊपर की डायरेक्शन में 5। तो कहीं ना कहीं मैक्सिमम फोर्स ऊपर की डायरेक्शन में, तो ये कौन से, कौन से पाथ को फॉलो करवाएगा, ये वाले पाथ को फॉलो कराएगा, ठीक है। तो फिर वहां पे रिपल्जन की वजह से जो भी फोर्स लगता है वो एफ ही होता है, ठीक है। और क्योंकि एफ एम का मैग्नीट्यूड एफ ई से ज्यादा निकला तो रिजल्टेंट तो वही एफ एम की डायरेक्शन में ही आएगा ना, भले वो रिपल्जन है लेकिन फिर भी वो एफ एम की डायरेक्शन में ही आएगा ना। एफ एम जो करवाना चाहते हैं वही पाथ को फॉलो करवाएगा। या सुनो, कहीं ना कहीं वो कंप्लीट सर्कल नहीं कंप्लीट हो पाएगा तो यहां से जाके टकरा गया, बात खत्म, वहीं से उसकी स्टोरी खत्म हो जाएगी। यस और नो? तो ये हो गया पहला केस। या तो ये पाथ बन सकता है क्योंकि पॉसिबिलिटी तीन आती है, क्योंकि जब भी किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर दो फोर्स लग रहे हैं, एक लग रहा है उसके अपोज में ही दूसरा फोर्स लग रहा है, तो यहां पे तीन पॉसिबिलिटी आती है। या तो ये, ये फोर्स इससे ज्यादा है, या तो ये वाला फोर्स इससे ज्यादा है, या तो दोनों सेम मैग्नीट्यूड के हैं। अगर सोचो कि दोनों सेम मैग्नीट्यूड के होते तो क्या होता, दोनों सेम मैग्नीट्यूड वाले हैं तो क्या होगा, मतलब कि जितना एफ एम है उतना ही एफ ई है। ये सारी ना मैग्नीट्यूड की चर्चा कर रहा हूं, मैग्नीट्यूड के फॉर्म में, ठीक है, ये मैग्नीट्यूड के फॉर्म में। तो दोनों अगर इक्वल है तो क्या होगा, तो ये तो नील बटे सन्नाटा हो जाएगा ना। इसने ऊपर 10 न्यूटन लगाया, नीचे इसने 10 न्यूटन लगाया, दोनों की वजह से कितना फोर्स लगा, कुछ भी नहीं, जीरो। जितना ऊपर उतना नीचे, बात खत्म। तो बंदा ना सीधा आगे बढ़ता जाएगा, ठीक है, कोई भी फोर्स उसके ऊपर नहीं लगेगा, नेट फोर्स जीरो हो जाएगा। नेट फोर्स जीरो हो गया, इसका मतलब क्या होता है, न्यूटन जी ने क्या बताया था, एन एल एम वन, अगर किसी के ऊपर नेट फोर्स जीरो है तो जो स्टेज में है वही स्टेज को वो फॉलो करेगा। मतलब कि अगर वो वीओ से आगे बढ़ रहा है, क्योंकि उसके ऊपर लगने वाला नेट फोर्स जीरो है, तो वो वीओ से ही आगे बढ़ता जाएगा, ठीक है, उसकी कंडीशन में, उसके स्टेट में, उसके अवस्था में कोई फर्क नहीं आएगा। तो एन एल एम वन के हिसाब से हम बोल सकते हैं कि तो वो सीधा वीओ वेलोसिटी लेके आगे निकल जाएगा। यस और नो? मतलब कि, मतलब कि हमें जो ये Velocity Selector, Velocity Filter में जिस वेलोसिटी की हम बात करें, वीओ वेलोसिटी, अगर वो वीओ वेलोसिटी निकालनी है तो मुझे कौन सी कंडीशन के ऊपर फोकस करना पड़ेगा, ये वाली कंडीशन के ऊपर, F M is equals to F E, ठीक है, F M is equals to F E, ये वाली कंडीशन में मुझे यहाँ पे अप्लाई करनी पड़ेगी, ये वाली कंडीशन को फॉलो करना पड़ेगा, तब जाके मुझे ये वीओ वेलोसिटी निकल सकती है, ठीक है। क्या इतना पॉइंट क्लियर हुआ?
यहाँ पे इतना पॉइंट क्लियर हुआ, ऊपर एफ एम नीचे एफ ई। अगर एफ एम का मैग्नीट्यूड एफ ई से ग्रेटर देन है तो ये चार्ज ये वाले पाथ को फॉलो करके टकरा जाएगा, बात खत्म, उसकी स्टोरी वहां से स्टॉप हो जाएगी, ठीक है। अगर मान लो कि एफ ई का मैग्नीट्यूड एफ एम से ज्यादा है तो ये चार्ज ये वाला पैराबोला फॉलो करेगा, नीचे वाला, और नीचे वाली प्लेट से टकरा जाएगा, बात खत्म, वहां से आगे नहीं बढ़ पाएगा, ठीक है, वो वहां से आगे नहीं बढ़ पाएगा। लेकिन मान लो कि दोनों फोर्स सेम मैग्नीट्यूड के है, मतलब कि हमने ऐसी वेलोसिटी इसको प्रोवाइड की जिसकी वजह से F M and F E, क्योंकि एफ एम ऊपर लग रहा है, एफ ई नीचे लग रहा है, दोनों के मैग्नीट्यूड सेम हो गए, तो according to the N L M one net force zero हो गया, तो बंदा ना जितनी वेलोसिटी से आया है, एंटर हुआ है, उतनी ही वेलोसिटी लेके वही कंडीशन में आगे बढ़ता जाएगा, ठीक है। और कहीं ना कहीं हमें वो वीओ निकालनी है कि वो वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए ताकि वो चार्ज सीधा यहां से पास कर जाए, बाकी सारे चार्ज जिनके पास वीओ के बराबर वेलोसिटी नहीं है तो वो या तो ऊपर चले जाए या तो नीचे टकरा जाए, बात खत्म हो जाए, यस सर, वो आगे नहीं बढ़ पाए, फिल्टर आउट हो जाए, ठीक है। वो वीओ हमें निकालनी है, वो वीओ हमें निकालनी है, क्लियर है। चलिए, तो वीओ निकालने के लिए कंडीशन कौन सी वेरीफाई होनी चाहिए, यहाँ पे वीओ निकालने के लिए कंडीशन कौन सी सेटिस्फाई होनी चाहिए, यहाँ पे कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए F M must be equal to F E. तो मैं यहाँ पे लिखूंगा to get VO, to get VO velocity, क्योंकि यही वीओ, वीओ वेलोसिटी से ही वो आगे बढ़ पाएगा। या सुनो, मतलब कि जी हमने माना था कि यहां से वही चार्ज पार्टिकल ये रीजन को क्रॉस करके सीधे बाहर आ जाएंगे जिनके पास वीओ के बराबर वेलोसिटी होगी। तो वीओ वेलोसिटी को निकालने के लिए मैं कंडीशन कौन सी लगाऊंगा, magnitude of magnetic force must be equal to magnitude of electrostatic force. Magnitude of F M, F M कितना लिख सकते हैं, एफ एम क्या होता है, Q into V B, perpendicular है ना, अभी अभी बोलने की जरूरत नहीं है। इसके ऊपर जो एफ एम लगेगा वह एफ एम कितना होगा, Q into V B के बराबर होगा, है कि नहीं। यहाँ पे टू बी स्पेसिफिक लिखे तो वी ओ बी के बराबर होगा, क्योंकि हमने मान लिया कि वो चार्ज पार्टिकल जो यहां से बाहर निकल रहा है उसके पास वेलोसिटी कितनी है, वी ओ के बराबर है, ठीक है। क्योंकि ये मैग्ने, ये जो भाई ये जो चार्ज है वो एंटर हुआ मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर, तो कहीं ना कहीं साइन थीटा क्या हो गया, साइन 90, साइन 90 हो गया 1, तो इसलिए मैंने लिखा यहाँ पे Q V naught B, that is equals to F E, F E कितना, Q इंटू ई के बराबर, ठीक है, Q इंटू ई के बराबर। तो कहीं ना कहीं Q Q तो कैंसिल हो गए, तो बच्चों VO की मैग्नीट्यूड, VO का मैग्नीट्यूड कितना आना चाहिए, E अपॉन B के बराबर, ठीक है। तो ये वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए, ये वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए ताकि ऐसा पार्टिकल कि जिसके पास इतनी वेलोसिटी हो तो वो ये रीजन को क्रॉस करके आगे निकल जाए, मतलब कि ये रीजन को क्रॉस करके बाहर आ जाए, ना तो ऊपर जाए ना तो नीचे, ना तो अपनी कहानी समाप्त हो जाए, ठीक है, वो सीधा निकल जाए और ये रीजन को क्रॉस कर दे, तो वो वेलोसिटी होनी चाहिए ई बाई बी के बराबर। मतलब कि अगर किसी चार्ज पार्टिकल के पास यहां पे जितना इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है और जितनी मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी है, उन दोनों का रेशियो ले लो, ई बाई बी कर दो, जो वैल्यू आती है, ये रेशियो की जो वैल्यू आती है उतनी वेलोसिटी लेके अगर कोई चार्ज पार्टिकल ये रीजन को क्रॉस करने की कोशिश करेगा तो वो सीधा रीजन को क्रॉस करके बाहर आ जाएगा, ना तो वो ऊपर वाली प्लेट पे अट्रैक्ट होगा ना तो नीचे वाले, सीधा बाहर आ जाएगा, क्योंकि तब उसके ऊपर लगने वाला नेट फोर्स क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। तो वो वही चार्ज ये रीजन को क्रॉस कर पाएंगे। बाकी के जो चार्ज होंगे वो या तो ऊपर वाली प्लेट से अट्रैक्ट हो जाएंगे या तो नीचे वाली प्लेट पे चले जाएंगे और वहीं पे उनकी कहानी समाप्त हो जाएगी। यस और नो? हाँ, मैंने बताया था कि अगर ज्यादा वेलोसिटी दोगे, वीओ से ज्यादा वेलोसिटी दोगे तो ऊपर वाली प्लेट पे टकरा जाएंगे, कम वेलोसिटी नीचे वाली प्लेट पे। क्यों ऐसा क्यों मैंने बोला था, उसके पीछे का रीजन है भाई, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स वेलोसिटी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। आपको पता है अगर मैं एफ ई लिखना चाहूं तो एफ ई होता है क्यू ई के बराबर, लेकिन अगर मैं एफ एम लिखना चाहूं तो ये होता है क्यू वी बी के बराबर। तो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स वेलोसिटी से इंडिपेंडेंट है। आप कितनी भी वेलोसिटी लेके उसको दौड़ाओ, कोई लेना देना नहीं है वेलोसिटी से। वेलोसिटी इंक्रीज करो डिक्रीज करो, उससे उसके ऊपर लगने वाले इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, वो तो सिर्फ magnitude of charge and electric field के ऊपर ही डिपेंड करता है। लेकिन वेलोसिटी को बढ़ाने से या कम करने से मैग्नेटिक फोर्स 100% कम हो सकता है या ज्यादा हो सकता है, ठीक है। तो वेरी हो सकता है magnetic force due to the velocity. अगर वेलोसिटी को आपने चेंज किया तो मैग्नेटिक फोर्स बदल सकता है। तो हो सकता है कि एक कंडीशन में आपने जितनी वेलोसिटी प्रोवाइड की थी, ये वाला पाथ फॉलो करवाने के लिए वीओ होनी चाहिए वेलोसिटी, ये वाला पाथ फॉलो करवाने के लिए वीओ होनी चाहिए। मान लो कि मैंने जो वेलोसिटी प्रोवाइड की ये वाले केस में, जो मैंने वेलोसिटी प्रोवाइड की वो v थी which is greater than VO, तो आप समझ सकते हो कि v ग्रेटर देन वीओ, तो तब कहीं ना कहीं v इंक्रीज हुआ ना, वीओ से v इंक्रीज हुआ, तो जैसे वीओ से v इंक्रीज होगा तो क्या कहीं ना कहीं ये मैग्नेटिक फोर्स ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। वेलोसिटी इंक्रीज करने से मैग्नेटिक फोर्स का मैग्नीट्यूड ज्यादा हुआ, लेकिन इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का तो मैग्नीट्यूड उतना ही रहा ना, वो तो चेंज नहीं हुआ ना, वो तो जितना लग रहा था पहले वाले केस में उतना ही लग रहा था, यस और नो। तो यहां पे मैग्नेटिक फोर्स का मैग्नीट्यूड ज्यादा हो गया, तो कहीं ना कहीं अभी F M greater than F E हो गया, तो कहीं ना कहीं अभी क्या होगा, अभी वो पार्टिकल ये वाले पाथ को फॉलो करेगा और सीधा बूम ऊपर वाली प्लेट से टकरा जाएगा, बात खत्म, उसकी स्टोरी वहीं पे खत्म हो जाएगी। यस और नो, वो आगे नहीं बढ़ पाएगा, ये रीजन को क्रॉस नहीं कर पाएगा, ठीक है, यस और नो। सिमिलरली अगर मान लो किसी चार्ज पार्टिकल को आपने जो वेलोसिटी प्रोवाइड की, मान लो v dash which is less than VO है, मतलब कि वीओ से आपने कम वेलोसिटी प्रोवाइड की, तो अभी क्या हो गया, कम वेलोसिटी प्रोवाइड करने से हुआ क्या, क्या एफ ई में चेंज आया? नहीं भाई, एफ ई तो इंडिपेंडेंट ऑफ वेलोसिटी है, एफ ई में चेंज नहीं आएगा। लेकिन क्योंकि आपने वीओ से ये वेलोसिटी कम कर दी तो कहीं ना कहीं मैग्नेटिक फोर्स यहां पे कम हो गया। तो मैग्नेटिक फोर्स कम हो गया तो ऐसे केस में मैग्नेटिक फोर्स की वैल्यू एफ ई से कम हो गई तो F E greater than F M वाला केस लगा। तो अभी इसके ऊपर मैक्सिमम फोर्स किसका लगेगा? एफ ई का। मतलब कि हम बोल सकते हैं नेट फोर्स कौन सी डायरेक्शन में लगेगा अभी? नीचे की डायरेक्शन, एफ ई की डायरेक्शन में। तो कहीं ना कहीं अभी वो ये वाले पाथ को फॉलो करेगा और ये वाले पाथ को फॉलो करेगा मतलब कि उसकी स्टोरी, उसकी कहानी यहीं आके बूम, ठीक है, यहीं पे खत्म हो जाएगी, वो ये रीजन को क्रॉस नहीं कर पाएगा। यस और नो? इसीलिए मैंने बोला कि भाई अगर आप किसी चार्ज पार्टिकल, क्योंकि हमने अभी वीओ की वैल्यू क्या होनी चाहिए वो निकाली, तो if you are providing velocity which is greater than VO तो तब कंडीशन कौन सी बनेगी? F M greater than F E, तो तब वो वाला पार्टिकल ऊपर जाके बूम, ठीक है। अगर वीओ, आप, आप जो velocity provide it is less than VO, अगर वीओ से कम वेलोसिटी देते हो, वीओ से कम वेलोसिटी देते हो तो ऐसे केस में F E greater than F M हो जाए तो वो चार्ज पार्टिकल नीचे वाली प्लेट पे आके बूम, ठीक है, उसकी स्टोरी वहीं पे खत्म हो जाएगी। यस और नो? आई बात समझ में? अगर ये वीओ से ग्रेटर देन वेलोसिटी तो वो चार्ज पार्टिकल ऊपर जाके बूम, अगर वीओ से लेस देन वेलोसिटी तो वो चार्ज पार्टिकल नीचे आके बूम, अगर वीओ के बराबर वेलोसिटी तो वो चार्ज पार्टिकल सीधा बाहर। यस और नो? तो ऐसे ही चार्ज यहां से ये रीजन को क्रॉस कर जाएंगे जिनके पास इतनी वेलोसिटी होगी, इतनी वेलोसिटी होगी, वही चार्ज पार्टिकल ये रीजन को क्रॉस कर पाएंगे। इसीलिए तो इसको बोला जाता है Velocity Filter, इसको बोला जाता है Velocity Filter. फिल्टर का मतलब यही होता है कि किसी पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक को अलाउ करे, बाकी को ब्लॉक कर दे। तो यहां पे ऐसा ही हुआ ना कि जिनके पास वीओ से ज्यादा वेलो, मतलब कि ई बाई बी से ग्रेटर देन वेलोसिटी थी, वो ये वाली कंडीशन को फॉलो करके मतलब कि वो ऊपर जाके बूम हो गए, वो आगे नहीं बढ़ पाए। सिमिलरली अगर ये less than V E by B है तो वो नीचे वाली प्लेट पे आके बूम हो गए, मतलब कि वो यहां से आगे नहीं बढ़े, ये वाली कंडीशन को फॉलो करके मतलब कि उसका पाथ ये बना, ये प्लेट के पे, प्लेट के पास आके बूम हो गए। लेकिन वो चार्ज पार्टिकल जिनके पास इतनी वेलोसिटी है वो सीधा इसको क्रॉस कर गए। यस नो? इसीलिए इसको बोला जाता है Velocity Filter. फिल्टर वो ऐसे चार्ज पर आप एक साथ बहुत सारे अलग-अलग वेलोसिटी वाले चार्ज को इकट्ठा करो और यहां से बीम बना के उनको सीधा यहां से क्रॉस करवाओ, ठीक है। तो यहां से मान लो 100, आ, चार्ज पार्टिकल को आपने ये रीजन में एंटर करवाया, उनमें से सिर्फ 15 ऐसे चार्ज थे जिनकी वेलोसिटी ई बाई बी के बराबर, मतलब कि यहां पे जितनी इंटेंसिटी है इलेक्ट्रिक फील्ड की और मैग्नेटिक, उनके रेशियो के बराबर वेलोसिटी थी। ऐसे कितने थे? ऐसे कितने थे? 15 चार्ज, ठीक है। टोटल 100 मैंने एंटर करा अलग-अलग वेलोसिटी वाले, उसमें से 15 चार्ज ऐसे थे कि जिनकी वेलोसिटी वीओ के बराबर थी। तो बाहर जब मैं देखूंगा ना, यहाँ पे वेट करूंगा, यहाँ से एंटर कर यहाँ पे वेट करूंगा, तो कितने चार्ज आएंगे? सिर्फ 15 चार्ज बाहर आएंगे, बाकी सारे कुछ ऊपर कुछ नीचे बूम हो गए होंगे, मतलब कि वो वहीं पे रुक चुके होंगे, वो आगे नहीं बढ़ पाए होंगे, ठीक है। सिर्फ बाहर जब निकालूंगा तब मेरे पास सिर्फ वही 15 चार्ज होंगे जिनकी वेलोसिटी वीओ के बराबर होगी। इसीलिए इसको बोला जाता है फिल्टर। 100 चीजें डाली, उसमें से जो कंडीशन को सेटिस्फाई करती थी वही बाहर आई।
ठीक है, तो आई होप सो कि आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा। थोड़ा Lecture लंबा हो गया, इतना लंबा नहीं खींचना था, लेकिन फिर भी आपको समझ में आ गया होगा कि ये Velocity Selector है क्या, Velocity Filter है क्या। तो यहाँ पे हमारा आज का Lecture एंड करते हैं। कल देखने वाले Lecture में साइक्लोट्रॉन, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा फोर्स रिलेटेड जो पॉइंट होगा ना साइक्लोट्रॉन के बाद वो खत्म हो जाएगा। उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करना, मतलब मैग्नेटिक फील्ड का आ, वो बायो-सावर्ट का लॉ हम वहाँ पे पढ़ने वाले हैं, ठीक है, नेक्स्ट टू नेक्स्ट Lecture में। तो यहाँ पे हमारा आज का Lecture एंड करते हैं। अगर आपको कुछ पॉइंट में डाउट है, कुछ समझ में नहीं आता है, तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, ताकि हमें पता चले कि आपको आ, कितना समझ में आया है, ठीक है। तो यहीं पे हमारा Lecture एंड करते हैं। बहुत ही छोटा पॉइंट है, वैसे देखने के लिए छोटा है लेकिन समझने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साइक्लोट्रॉन कहीं ना कहीं हमें यहाँ पे यही वाले पॉइंट को वहाँ पे अप्लाई करना है, ठीक है। चलिए, तो हाँ, एक वापिस एक और पॉइंट, वैसे तो मैं बोल चुका हूं कि आपको यही ध्यान में रखना है, जब भी मैग्नेटिक एंड इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों आते हैं ना, तो आपको यही ध्यान में रखना है कि मैग्नेटिक फील्ड सिर्फ डायरेक्शन चेंज कर सकता है, एसेलरेशन कौन प्रोवाइड कर सकता है, इलेक्ट्रिक फील्ड। बस इतना पॉइंट आप याद कर लो, ये पॉइंट को आप याद कर लो, सेंटेंस को ना रट्टा मार लो हो सके तो, कि मैग्नेटिक फील्ड हमेशा सिर्फ डायरेक्शन बदल सकता है, वो चार्ज की वेलोसिटी नहीं चेंज कर सकता। लेकिन चार्ज को एसेलरेट, एसेलरेट करने की बात आती है, जब भी जब भी जहां जहां मुझे चार्ज को एसेलरेट करना है तो वहां पे मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड की ही जरूरत पड़ती है। मैग्नेटिक फील्ड एसेलरेशन नहीं प्रोवाइड कर सकता। किसी भी चार्ज को एसेलरेट करना है तो इलेक्ट्रिक फील्ड चाहिए, उसको हेलिकल पाथ पे घुमाना है तो मैग्नेटिक फील्ड चाहिए। अभी अरेंजमेंट आपके ऊपर है, आप चाहो उतने यहां पे मैजिक बना सकते हो, ठीक है। मैजिक आप ही को करना है, मैंने अरेंजमेंट बताना है, अरेंजमेंट करना कितना आसान है। दो मैग्नेट ले लो, दो मैग्नेट ले लो, आलू ले लो, कांदा ले लो, मैग्नेट ले लो। मैग्नेट को आमने सामने रख दिया नॉर्थ साउथ को, तो सीधा क्या हो जाएगा, उन दोनों के बीच में यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो गई। फिर ऊपर एक प्लेट लगाई, नीचे एक प्लेट लगाई, ये वाली प्लेट को पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया, नीचे नेगेटिव टर्मिनल से, तो इन दोनों के ये पॉजिटिव चार्ज हो जाए, ये नेगेटिवली चार्ज हो जाएगी प्लेट, तो इन दोनों के बीच में एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो जाएगी। तो ऐसे आप मैजिक करने हो तो आप कर सकते हो। यहाँ पे कंडीशन को समझने के लिए आप चाहो वो कर सकते हो। यहाँ पे सिर्फ है क्या, एक बार हमने परपेंडिकुलर लगा, अभी क्या करो, पैरेलल बनाओ फील्ड और देखो कि क्या हो रहा है, ठीक है। लेकिन सर चार्ज पार्टिकल लाए कहां से, बात सही है, चार्ज पार्टिकल लाएंगे कहां से, सोचो चार्ज पार्टिकल लाओगे कहां से, सोचो कहां से लाओगे, सर्च करो, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा आज का Lecture एंड करते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा ये Velocity Selector, Velocity Filter, ठीक है। थोड़ा लंबा चला Lecture, लेकिन आई होप सो कि आपको एक कंडीशन समझ में आ गई है, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट Lecture में। Till that enjoy your day, bye bye.